Hello friends, welcome back to my new video. तो चलिए फुल वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि न्यू वीडियो लेकर आऊँगी नोटिफिकेशन जाएगा। तो देखिए हमने यहाँ पे सबसे पहले गेहूँ का आटा लिया। आज हम गेहूँ के आटे के कुकीज़ बनाएँगे और हमने यहाँ पे शक्कर भी पीस लिया है। आप चाहे तो पीसी वाली शक्कर ले सकते हैं, आप घर पे पीस भी सकते हैं। अब एक कोई भी बड़ा सा बर्तन लेंगे, उसमें सबसे पहले हमने यहाँ पे गेहूँ का आटा डाला है। फ्रेंड्स, आज हम गेहूँ का आटे का कुकीज़ बना रहे हैं। तो यहाँ पे हमने मेज़रमेंट के घर के लिए एक, घर का एक कोई भी कटोरी ले लिया है, जिससे हमने दो कटोरी गेहूँ का आटा डाला है। अब पीसी हुई शक्कर डाल देंगे। देखिए स्पून के हेल्प से इसे ऐसे ही डालेंगे, एक ही साथ पूरा नहीं डाल देंगे। स्पून से थोड़ा थोड़ा डालेंगे, फिर मेरे को थोड़ा बोर लगने लगा, फिर मैंने पूरा ही डाल दिया एक साथ। चलो जल्दी से फटाफट सा किया जाए। अब हमने यहाँ पे नारियल ले लिया है। नारियल के साथ सात से दस इलायची को हमने पीस लिया है। देखिए कितना अच्छा तरीके से, मतलब बहुत ही अच्छे जो गोला होता है नारियल का, वही वाला लिया है हमने। इसे ऐसे अच्छे तरीके से थोड़ा थोड़ा डालेंगे। देखिए आप देख सकते हैं इसमें इलायची के एकदम छोटे छोटे धागे। देखिए हमने यहाँ पे सात से आठ इलायची पीसा है, जिसे कि बहुत ही बढ़िया सा सुगंध भी आ रहा है। अब देखिए सारे मतलब ड्राई ये चीज़ है ना, इसे सब अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। तो हमने सारे चीज़ों को अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। अब हमने यहाँ पे एक कटोरी के करीब लिया है रिफाइन का तेल। आप चाहे तो यहाँ पे घी भी डाल सकते हैं, बट आज हमने रिफाइन के तेल डालकर बनाया है, जो कि बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बना था। फ्रेंड्स, मैंने जो लास्ट वीडियो डाला था कुकीज़ का, उसमें मैंने घी डाला था, आज मैंने रिफाइन ट्राई किया है। देखिए अच्छे से इसे ऐसे मिक्स करेंगे।
हमने यहाँ पे आधा कटोरी के करीब और इसमें ऐड कर दिया तेल, जिससे कि तेल से बहुत ही बढ़िया सा सॉफ्ट बनता है, खाने में भी बहुत ही बढ़िया लगता है। फ्रेंड्स, आप चाहें तो यहाँ पे ना मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं। जो हमने मेज़रमेंट के लिए कटोरी लिया था उससे एक कटोरी मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं। देखिए तो बहुत ही अच्छे तरीके से तो ये बंधने लगा है। अब हमने यहाँ पे दूध लिया, इसके दूध से अच्छे तरीके से इसका डो तैयार करेंगे। ये फुल क्रीम मिल्क है, इसकी जो मलाई होती है ना उसे हमें अलग नहीं करना है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा सूजी। फ्रेंड्स, हमें सूजी इसी स्टेज पे डालना है, जिससे कि सूजी बहुत ही ज़्यादा तेल पीती है, पानी पीती है। हमने पहले इसमें बहुत ही पहले ऑयल वगैरह से डाल के अच्छे तरीके से गूँथ लिया था, फिर हमने सूजी डाला, जिससे कि ज़्यादा तेल वगैरह ना डालना पड़े। देखिए तो कुछ इस तरीके से हमारा डो बन के तैयार हुआ है। देखिए बहुत ही बढ़िया से इसमें से सुगंध आ रहा है। तो जैसे जैसे फ्रेंड्स मैंने आपको प्रोसेस बनाया बताया ना, वैसे आप सबको फॉलो करेंगे तो बहुत ही बढ़िया सा आपका भी कुकीज़ बन के तैयार होगा। हमने यहाँ पे तेल को गर्म होने के लिए रख दिया। देखिए पहले इसके हम छोटे छोटे ऐसे पेड़े काट लेंगे, जिससे कि हमारा काम बहुत ही जल्दी फास्ट फास्ट होगा।
तो फ्रेंड्स, आप लोग फुल वीडियो वॉच किया करो, आप लोग फुल वीडियो वॉच नहीं करते हो। फुल वीडियो वॉच करोगे तो ही आपको अच्छे से समझ आएगा कि कैसे बनाना है। तो हमने एक मोल्ड ले लिया है। देखिए, आपके पास मोल्ड नहीं भी होना तो आप इसे हाथ से भी ऐसे बना सकते हैं। ऐसे छोटे छोटे पेड़े बना के दोनों हथेलियों को बीच में रखे, इसे ऐसे हल्के हाथों से ऐसे प्रेस करिए, फिर मस्त ऐसे ही बन जाएगा। फिर आप इसमें स्पून के हेल्प से या फिर नाइफ के हेल्प से कोई भी इसमें डिज़ाइन दे सकते हैं। फ्रेंड्स, आप लोग फुल वीडियो वॉच किया करो तो ही आपको समझ आएगा कि कैसे हमें मतलब कैसे रेसिपी को बनाना है। आधा आधा देखने से कुछ समझ नहीं आएगा तो आप लोग पूरा वीडियो वॉच किया करो।
कहिया लेबू? शुभम ना गइल अभी तनी कला चलतो तनी पाता गोभी कहत रहे पापा खरीद के घर में नहीं थे सुतल बा।
देखिए तो इस तरीके से कुछ इस तरीके से हमने अपनी कुकीज़ बना के तैयार किया है।
छोटी छोटी देख ना बाड़ी रखले।
अब हमने कढ़ाई में तेल को गर्म होने के लिए, जब तेल अच्छे से गर्म होगा ना तब फ्राई करें।
चलो चलो घर चलो।
देखिए छोटे से इससे हम डाल देंगे, छोटा सा लोई डालेंगे। तेल अच्छे से गर्म नहीं हुआ है कि नहीं हुआ है देखने के लिए। तो फ्रेंड्स, हमारा तेल बहुत ही अच्छे तरीके से गर्म हो गया। अब इसमें हम कुकीज़ को डालेंगे।
देखिए हल्के हल्के हाथों से इसे पलट के अच्छे तरीके से फ्राई करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, या फिर आप पुराने भी हो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर देना, जिससे कि जो भी मैं वीडियो लेके आऊँगी आपको डायरेक्ट नोटिफिकेशन चला जाएगा। फ्रेंड्स, आप लोग को नोटिफिकेशन जाएगा तो ही आप वीडियो वॉच कर सकते हैं, तो ज़रूर से बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। जो घंटी के टाइप की आती है ना वाइट कलर की, वही होता है बेल आइकन, उसी को प्रेस कर देना। और आप लोग फुल वीडियो वॉच किया करो तो ही आपको एकदम अच्छे तरीके से रेसिपी समझ आएगा। और फ्रेंड्स, कमेंट्स में आप लोग ज़रूर से बताइएगा आज का वीडियो कैसे लगा है। तो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा। देखिए तो हमारा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी सा ये कुकीज़ बन के तैयार हो गया है। इसे हल्के हाथों से ऐसे स्पून से हम पलटेंगे, जिससे ये बहुत ही अच्छे तरीके से कुक हो जाते हैं। थोड़ा सा इसे स्लो फ्लेम पे फ्राई किया जाता है, फिर गैस के फ्लेम को हाई करके थोड़ा सा कुरकुरा होने तक फ्राई कर देते हैं। बहुत ही इजी मेथड है, बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही मतलब टेस्टी लगता है आटे का ये कुकीज़। फ्रेंड्स, मैंने हमने अभी रिसेंटली ना मैदे का भी डाला था, वो भी अच्छा लगता है, ये भी अच्छा लगता है। दोनों का अलग अलग अपना अपना फ्लेवर है, दोनों बहुत ही अच्छा लगता है। कभी आप वो बना सकते हैं, कभी ये भी बना सकते हैं। कुछ अलग सा टेस्ट मतलब खाने को मिलेगा इस टाइप का। देखिए तो कुछ हमने इस टाइप के भी शेप में बना लिए हैं। देखिए अब सारी कुकीज़ को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारे सारे कुकीज़ बन के तैयार हो गए हैं। तो video pasad aaye तो लाइक करिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching my video, stay connected. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।